हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आपको बताऊंगी जो बॉर्डर वाली साड़ी होती है उसमें फॉल लगाना। तो देखिए आपको कैसे उसमें फॉल लगानी है। तो मैंने ये फॉल ले ली है, तो ये रेडीमेड फॉल आती है, तो इसको हम साड़ी में लगाएंगे और साड़ी बहुत अच्छी लगती है फॉल लगाने से। तो देखिए इसका क्या है, जैसे ये हमारी साड़ी है तो हमें ये देखना है कि जो बॉर्डर लगा है नीचे की साइड, यहाँ पे हमें फॉल लगानी है। इस तरीके से ये बॉर्डर लगा हुआ है, ये देखिए। तो यहाँ पे हम फॉल लगाएंगे। तो आपको कैसे लगानी है, जैसे आपको पहले ये बॉर्डर देखना है कि ये बॉर्डर झोल ना हो इस बॉर्डर में और एकदम इस तरीके से हो प्लेन, तो उसमें आप ऐसे ही लगा लेंगे फॉल। अगर इसमें झोल है तो आप इसको निकालेंगे, यहाँ से सिलाई निकालेंगे और फिर फॉल लगाएंगे, फिर बाद में ये बॉर्डर को लगाएंगे। तो जो बॉर्डर वाली साड़ी होती है उसमें झोल बहुत आती है, तो अगर आपका बॉर्डर एकदम सही लगा है इस तरीके से तो आप ऐसे ही लगा सकते हैं। अगर आपका बॉर्डर इसमें झोल है तो आपको ये बॉर्डर निकालना पड़ेगा और फिर फॉल लगाने के बाद आपको बॉर्डर लगाना पड़ेगा। पहले आपको फॉल लगानी है फिर बॉर्डर लगाना है। तो देखिए सबसे पहले हम कैसे लगाएंगे फॉल। तो देखिए यहाँ से ये बॉर्डर लगा हुआ है, तो यहाँ से हम इसको 10 इंच छोड़ देंगे। अगर आपके पास इंची टेप नहीं है तो आप इस तरीके से निशान लगा लें, इस तरीके से करके, और यहाँ पे निशान लगा लें। अगर आपके पास इंची टेप है तो आप इस तरीके से 10 इंच इस तरीके से छोड़ के भी निशान लगा सकते हैं। अगर आप इस तरीके से नापेंगे तो यहाँ से आपको लगाना है। अब देखिए फॉल है तो फॉल को हम कैसे रखेंगे, पहले इसको हमें यहाँ से इस तरीके से करना है और यहाँ पे इसको रखेंगे। अब नीचे की साइड, अब हमने एक सुई ली है, इसमें डबल धागा लिया है। अब नीचे से हमें थोड़ा सा लेना है कपड़ा, दिखाई मतलब हमारा धागा दिखाई ना दे, तो हमें थोड़ा सा कपड़ा लेना है नीचे की साइड से।
अब देखिए यहाँ पे सफ़ेद है और मैंने रानी कलर का धागा लिया है, क्योंकि यहाँ पे जो बॉर्डर लगा हुआ है वो रानी कलर का है, इसलिए मैंने रानी कलर का धागा लिया है। तो ये देखिए बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है नीचे की साइड धागा। तो इस तरीके से हमें फॉल को लगाना है कि नीचे नीचे हमारा धागा दिखाई ना दे। थोड़ा सा ही लेना है नीचे से हमें कपड़ा। अब देखिए यहाँ तक तो मेरा लग गया है, अब बॉर्डर के ऊपर लगानी है। अब इसी तरीके से हम लगा लेंगे पूरे पे। मैं अब देखिए यहाँ से मैंने पूरे पे सुई की मदद से फॉल लगा ली है और देखिए जो मेरा सीधा है यहाँ पे बिल्कुल भी धागा दिखाई नहीं दे रहा है। और ये देखिए पूरे पे मैंने लगा ली है, जहाँ तक फॉल थी, रेडीमेड फॉल आती है तो वहाँ तक मैंने लगा ली है। अब मुझे ऊपर की साइड लगाना है, तो इसके लिए मुझे एक डब्बा चाहिए या कोई थाली हो तो आप थाली के ऊपर भी रख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से करना है और इसको ऐसे अच्छे से रखना है। अब देखिए ऊपर की साइड हमारा जैसा कलर है उसी कलर का हमें धागा लेना है। अब देखिए इस तरीके से हमें नीचे की साइड दिखाई ना दे, इस तरीके से हमें लेना है कपड़ा, नीचे हमारा धागा दिखाई ना दे। अब देखिए थोड़ा सा धागा बचा हुआ है तो इसमें हम टाँका लगा लेंगे अच्छे से।
अभी सीधा लगाने के बाद हम यहाँ पे भी सुई की मदद से इसको लगा लेंगे। ये देखिए पूरी फॉल लग के तैयार है।
और बिल्कुल भी झोल नहीं है। अब देखिए हमारी ये फॉल लग के तैयार है। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।